तो आपने अगर अपने कान खुले रखे तो आपको पता होगा RBI ने Paytm के ऊपर बैन लगा दिया है। तो Paytm अपना कोई भी फाइनेंशियल या फिर बैंकिंग सर्विस अभी यूज़ नहीं कर सकता इंडिया में कुछ दिन बाद से। तो उसके रिगार्डिंग Paytm ने अपना स्टेटमेंट निकाला है। तो मैं उस स्टेटमेंट निकालने तक का वेट कर रहा था। मैंने एक शॉर्ट्स बनाया था, उसमें आपको Paytm के बैंक का न्यूज़ दिया था, बट डिटेल में ऑब्वियसली Paytm का अगर कोई रिस्पॉन्स नहीं आता तो हम कैसे वो डिस्कस करते। तो फाइनली वो आ गया Paytm, मतलब one 97 जो कम्युनिकेशन ग्रुप का हिस्सा है उनके तरफ से। तो हम उसको डिटेल में बात करेंगे और कौन से सर्विसेज रद्द हो रहे हैं, कौन से सर्विसेज अभी कंटिन्यू होंगे और कुछ क्या रेजोल्यूशन Paytm ने निकाला है कि यार सारे सर्विसेज को कंटिन्यू करने के लिए, उसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। तो पहले हम शुरू करते हैं। हेलो मेरे लवली सब्सक्राइबर, कैसे आप उम्मीद अच्छे होंगे इससे। और उसके बाद शुरू करते हैं डायरेक्टली कौन से सर्विसेज उन Paytm ने बंद कर दिया है उसके बारे में बात करके, मतलब बंद होने वाला है, RBI ने बैन लगा दिया है उसके बारे में। तो पहले जो सर्विस है, देखिए Paytm का जो payments bank है वो RBI ने बंद किया है। one 97 communication ग्रुप को RBI ने बैन नहीं किया है, उनको नहीं छुआ है, बस Paytm को छुआ है। तो Paytm के payments bank के अंदर जो भी सर्विसेज आता है वो सारे अभी बंद होने वाले हैं ट्वेंटी नाइन्थ फरवरी के बाद। तो कौन कौन से सर्विसेज बैन हो गए? पहली चीज़ है paytm wallet. तो paytm wallet Paytm payments bank का हिस्सा है, तो Paytm पेमेंट्स जो वॉलेट है वो बैन होने वाला है। उसके बाद Paytm में अगर अपने पेमेंट्स में कोई भी सेविंग्स अकाउंट है या फिर करंट अकाउंट है वो बंद होने वाला है पूरी तरह, क्योंकि वो भी Paytm payments bank का हिस्सा है। उसके बाद अगर आप fastag यूज़ करते हो तो आपका fastag भी बंद होने वाला है, क्योंकि वो भी payments bank के अंदर आता है। उसके बाद Paytm का जो यूपीआई सर्विस है वो Paytm payments bank का हिस्सा है ऑब्वियसली, तो वो भी बंद होने वाला है, जो कि मेजर इफेक्ट करेगा। यूपीआई सर्विस Paytm का एक बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग सूट है, इसके वजह से ही जब भी लॉकडाउन हुआ था उसके बाद से Paytm का इतना ग्रोथ हुआ, तो वो यूपीआई सर्विस में बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा। यूपीआई सर्विस पूरी तरह बंद होने वाला है ट्वेंटी नाइन फरवरी के बाद। और उसके बाद जो soundbox आता है या फिर आपका कोई बिजनेस अकाउंट है Paytm में, तो वो भी क्लोज होने वाला है। कोई साइन soundbox ऑब्वियसली आपका कोई यूपीआई में यूपीआई में पेमेंट करेगा तभी साउंड होगा, तो इसलिए यूपीआई अगर बंद हो रहा है तो वो भी काम से गया। और अगर आपके पास कोई बिजनेस अकाउंट है वो भी Paytm के सेविंग्स बैंक के अकाउंट आता है payments bank के अंदर, तो वो भी अभी बंद होने वाला है। तो इन सारे सर्विसेज बंद होने वाले हैं। तो अगर इनमें से कोई भी आप यूज़ करते हो तो ट्वेंटी नाइन्थ फरवरी तक आपके पास टाइम है, आप अपने पैसा वगैरह ट्रांसफ़र कर लो, या फिर कोई अगर आप बिजनेस अकाउंट वगैरह यूज़ करते हो तो बहुत सारे ऑप्शन हैं अमेज़न वगैरह के, उनमें स्विच करके जाओ। उसके बाद जो भी सर्विसेज not affected होगा, मतलब जो Paytm payments bank के अंदर नहीं आता वो one 97 communication ग्रुप के अंदर आता है, उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो अगर आपने कोई भी लोन लिया है Paytm से तो वो इफेक्टेड नहीं होगा, इतना खुश मत होइए, आपका लोन माफ़ नहीं होगा, आपको पेमेंट्स करना पड़ेगा ऑन द रेगुलर बेसिस, तो वो लोन सर्विसेज कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद इंश्योरेंस, आपने अगर कोई भी इंश्योरेंस लिया है Paytm से वो भी बिल्कुल इंटैक्ट है, वो आप क्लेम कर सकते हो जब भी आपको ज़रूरत पड़े, किसी भी तरीके का इंश्योरेंस हो वो आप ले सकते हो, वो इफेक्टेड नहीं है।
उसके बाद अगर हम बात करें Paytm मनी, Paytm मनी एक ऐप है जिसमें लोग क्या करते हैं, म्यूचुअल फंड्स या फिर आप शेयर मार्केट और बहुत सारी चीज़ों में इन्वेस्ट करते हैं, सॉवरेन बॉन्ड्स वगैरह में। तो वैसे एक सिमिलर एप्लीकेशन है ज़ेरोधा वगैरह जैसा ही। तो इस एप्लीकेशन में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा क्योंकि ये one 97 ग्रुप की पार्ट है। तो ये जने जो चार चीज़ें मैंने बताया, लोन, इंश्योरेंस, म्यूचुअल फंड और Paytm मनी एप्लीकेशन, ये Paytm payments bank का हिस्सा नहीं है, ये हिस्सा है one 97 ग्रुप का जो Paytm के payments bank सेक्शन को भी ओन करता है, मतलब उनका पेरेंट कंपनी है। तो ये चारों चीज़ें इफेक्ट बिल्कुल नहीं होगा, सिर्फ इफेक्ट होगा जो मैंने पहले बताया था वो सारी चीज़ें। तो Paytm ने क्या सोल्यूशन लाया? तो बेसिकली Paytm ने ये स्टेटमेंट दिया है अपने कि आ, मतलब one 97 ग्रुप ने कि अब Paytm payments bank को उठा के वो किसी थर्ड पार्टी बैंक के साथ इसको लिंक कर देंगे और इनके जो जो भी सर्विसेज मैंने बताया कि बंद होने वाला है, Paytm वॉलेट हो, सेविंग्स करंट अकाउंट हो, fastag हो, यूपीआई हो, soundbox हो या फिर बिजनेस अकाउंट हो, ये सारी चीज़ें थर्ड पार्टी बैंक के साथ वो कनेक्ट करके अभी के लिए सर्विसेज को कंटिन्यू करेगा जब तक उनका कोई परमानेंट सोल्यूशन नहीं निकल जाता आफ्टर ट्वेंटी नाइन्थ फरवरी। तो ये कब से होगा, ये जो मतलब ट्रांजैक्शन है वो दूसरे बैंक में कन्वर्ट भी करना है, ट्रांसफ़र भी करना है, वो चीज़ें कब होगा उसके बारे में कोई क्लैरिफिकेशन नहीं है। कब से ये सारी प्रोसीड्योर शुरू होगा कोई क्लैरिफिकेशन नहीं है। बस Paytm ने एक सजेशन दिया है कि हम ये करके ये सारी चीज़ें कंटिन्यू कर सकते हैं। अभी कब करेंगे, कब होगा, कोई रेजोल्यूशन नहीं है। तो आपके पास अगर आप यूज़ कर रहे हैं उन सारी सर्विसेज, मैं आपको सलाह दूंगा अभी के लिए आप अपना सारा पैसा या फिर जो भी आपका वहाँ पे है वो सब कहीं और ट्रांसफ़र कर लो, क्योंकि आपके पास अभी ट्वेंटी नाइन्थ तक का टाइम है, तो काफ़ी टाइम है, ट्वेंटी डेज़ से ऊपर का टाइम है, तो वो आप यूज़ करो अपने जो वैल्यूएबल्स है उनको सिक्योर करने के लिए, वरना बाद में हो सकता है आपका अगर पैसा वगैरह फ्रीज़ हो जाए तो कुछ भी ना मिले कभी भी, ऐसा भी हो सकता है, there is a possibility also. तो आप पहले से ही अवेयर हो जाइए और जो भी सिक्योर करना है कर लीजिए। तो उम्मीद है आपको छोटा सा वीडियो पसंद आया। सारे जो इन्फॉर्मेशन था बहुत ही मैंने सोच समझ के सिलेक्ट किया था ताकि आपका टाइम और मेरा दोनों का वेस्ट नहीं हो और बहुत ईजिली आपको सारी चीज़ें समझ आ जाए। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे Paytm यूज़ करने वाले दोस्तों के साथ, और ऐसे मज़ेदार वीडियो चैनल को देखते रहेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो पे।